हेलो गाइस अच्छा इंट्रो था सास भी कभी बहू थी वाला। तो दोस्तों ये है मेरा रूम जहाँ से मैं सब कुछ करता हूँ यूट्यूब से रिलेटेड जो भी काम है मेरा। और पहले क्या है कि ये सेम रूम है जो अपना पुराना सेटअप था। पहले क्या था यहाँ पर वो अपनी वो क्या बोलते हैं उसको जो डिस्प्ले था जो भी वो रैक वगैरह थी बनी हुई एक वो शेल्फ सी बनी हुई थी जो अपना सामान रहता था सारा। वो इस दीवार पे थी, टेबल यहाँ पे रखी हुई थी और मैं इधर बैठता था एकदम दीवार से सटके। तो कुछ रूम नहीं था ज़्यादा कुछ करने का। तो अब क्या है, टेबल अपन ने इधर कर ली है, एल शेप में ये टेबल है और टीवी जो है उधर है। तो अपन मैच वहाँ पे देखते हैं, यहाँ से अपना पूरा सेटअप है और वॉच अलोंग अपना पूरा ऐसे होता है। तो टेक्निकल सेटअप जानने में बहुत लोग उत्सुक है मेरे, तो मैं दिखाता हूँ आपको। तो सबसे पहले जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है मेरे लिए वो है ये सौंफ। ये जो मेरी सक्सेस का राज है वो है ये सौंफ। ये सौंफ का डब्बा जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फिर आप देख सकते हैं छोटी छोटी चीज़ें इधर रखी हुई हैं, साइड जो सपोर्टिंग टेबल है उस पर ये हमारे दोस्त प्रणय और प्रतीक ने भेजा था टैकल फ्रॉम बिहाइंड से शानदार कैलेंडर। जून का भी महीना चल रहा है तो लियो मेसी का बर्थडे आने वाला है अभी। देन पाँच रिमोट है, आप देखिए पाँच रिमोट है मेरे पास, एक दो तीन चार पाँच। तो एक तो ये जो रिमोट है इससे ये Ring Light ऑपरेट होती है। तो ये Ring Light अभी मैंने रिसेंटली ही मंगाई है बिकॉज़ फीडबैक आ रहा था बहुत कि मुंह पे जो है वो लाइट सही नहीं आ रही, तो ये Ring Light का मैं अब इस्तेमाल करने लगा हूँ। तो इसकी मैं रिमोट से ही जो है ब्राइटनेस कम ज़्यादा कर लेता हूँ, इसका कलर टेम्परेचर भी जो है वो ऑपरेट हो जाता है। तो ये वार्म वाइट अगर इसको करना हो या नेचुरल वाइट करना हो, ये रिमोट से हो जाता है, तो काफ़ी कन्वीनियंट है ये। फिर उसके बाद ये रिमोट है मेरा, इससे ये मेरी लाइट ऑपरेट होती है रूम की, तो अगर मेरे को ब्राइटनेस कम ज़्यादा करनी हो तो इससे हो जाती है। वाओ, what technology. फिर उसके बाद ये दो रिमोट है, तो स्टैंडर्ड सबके पास होती हैं। टाटा प्ले का रिमोट है और ये जो है ये टीवी का रिमोट है, इससे दोनों ऑपरेट होते हैं। और ये एसी का रिमोट है, ये भी इंक्लूड कर दो PS five का, तो छह <laughs> छह रिमोट हो गए हैं भाई साहब। ये एक डायरी है, ये इसमें मैं अपना कुछ नोट करना हो तो कर लेता हूँ। हमारे दोस्त जो व्यू स्पोर्ट पे उन्होंने हमको दी थी, थैंक यू वेरी मच. पानी की bottle very necessary to remain hydrated. अब जो है मेन चीज है, ये तो देखो मेरी चेयर है जहां पे मैं बैठ के वीडियो वगैरह बनाता हूँ, स्ट्रीम करता हूँ। सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज है वो ये है, ये मेरा सोनी Z V ten camera है। अभी मुझे पाँच छः महीने हो गए हैं। पहले मैं अपने फ़ोन पे ही बनाया करता था और अब लेकिन अभी मैं ये सोनी Z V ten use करता हूँ वीडियोस वगैरह रिकॉर्ड करने के लिए। ये अपना Laptop है लेनोवो लीजन, इसका मैं आपको लिंक जो है वो डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, कौन सा मॉडल एग्जैक्टली मुझे भी याद नहीं, लेकिन अच्छा Laptop है, गेमिंग Laptop है, तो काम जो है अपना इस पर सही से हो जाता है। चल जा भाई।
<laughs> चल गया, इनकरेक्ट पिन बोल रहा है, कोई नहीं। आ, ये है आ, मेरा रोड का पॉड Mic. अभी शुरू में मैं माओनो का वो यूएसबी कंसेंट कंसेंडर कंडेंसर Mic यूज़ करता था और वो मैंने काफ़ी दिन यूज़ किया, लेकिन फिर बीच में वो कुछ गड़बड़ करने लग गया था। ये काफ़ी अच्छा Mic है, ये बाहर की नॉइज़ बिल्कुल भी कैप्चर नहीं करता। अभी आपने नोटिस किया होगा तो ऑडियो काफ़ी क्रिस्प हो गया मेरा पिछले कुछ वीडियो में। इसका रिसीवर है और ये Mic इससे कनेक्ट होता है, फिर ये रिसीवर जो है ये वाया यूएसबी Laptop में कनेक्ट हो जाता है। फिर ये वेबकैम है, ये जो पहले मैं यूज़ किया करता था, अब मैं इसका ज़्यादा इस्तेमाल करता नहीं हूँ, बट पहले जो मैं स्ट्रीम्स करता था इस वेबकैम से यूज़ करता था, तो इमरजेंसी के लिए इसको यहाँ रखा हुआ है। तो ये कभी-कभी अगर होता है कुछ काम तो मैं इससे यूज़ कर लेता हूँ। कोई जूम कॉल अगर रिकॉर्ड नहीं कर रहा होता कोई तो मैं इसका इस्तेमाल कर लेता हूँ कभी-कभी, बट अब तो रेयरली यूज़ आता है। 99% मेरा काम अब इस कैमरे से हो जाता है। ये Monitor है L G ultra gear 27, इसका भी मैं लिंक डाल दूंगा एग्जैक्टली कौन सा मॉडल है ये। तो 4K नहीं है ये, this is full HD. और ये मैंने इसलिए लिया था because कभी अगर स्ट्रीम के थ्रू मुझे देखना हो uh, कोई भी मैच तो मैं ये यूज कर सकता हूँ। Plus I have a gaming console, the beast PS five ये है यहाँ पर, तो डिस्क प्लस डिजिटल एडिशन है ये, और ये कनेक्ट होता है यहाँ से Monitor में। ये Capture Card है मेरा एलगाटो का, एच डी सिक्सटी एस है ये, एच डी सिक्सटी एस है तो एच डी है ये। प्लस वाला जो होता है वो फोर के वाला होता है। तो ये मैं यूज करता हूँ गेम स्ट्रीम करने के लिए। और आप जैसा देख सकते हैं कि वायर्स का एक काफी बड़ा जंजाल है, ये लॉजिटेक का गेमिंग माउस है, तो ये काफी मतलब कन्वीनियंट रहता है मुझे वीडियोज एडिट करने में। कभी कभी मैं गेम भी खेल लेता हूँ इसमें, मेरा मन करता है तो। और ये टीवी है ही सामने, काफी पुराना टीवी है ये, पहले हमारे ड्राइंग रूम में लगा हुआ था, फिर वहां पे हमने टीवी अपग्रेड कर लिया तो ये मैंने इधर लगा लिया। गेम्स देखने के काम, काम में आता है, मैचेस वगैरह देखने के काम में आता है मोस्टली।
ये राउटर है एयरटेल एक्सट्रीम फाइबर का, मैंने लगा रखा है कनेक्शन, तो मतलब लैन केबल से डायरेक्ट ये कनेक्टेड है, तो काफ़ी कन्वीनियंट रहता है, स्पीड काफ़ी ठीक आ जाती है अपलोड वगैरह करने में, अपलोड डाउनलोड में, तो काफ़ी ज़रूरी है अगर आप नज़दीक रखते हैं ना अपना राउटर तो सही रहता है।
तो ये है यार मेरा सेटअप। अगेन मतलब स्टेप बाय स्टेप बिल्ड किया है, ये कोई डे वन से सेटअप नहीं था अपने पास। और पहले अपन फ़ोन का इस्तेमाल करते थे, कोई Mic नहीं होता था अपने पास, एक बहुत ही बेसिक सा Laptop होता था, उस पर अपन रिकॉर्ड वगैरह करते थे। फिर जब लगा कि धीरे धीरे चीज़ें अपन बेहतर कर सकते हैं तो अपन ने प्रोडक्शन क्वालिटी बढ़ा दी। उसके बाद ये जो है, जो मैं इंग्लैंड गया था घूमने तो वहाँ की अलग अलग फ़ोटोज़ हैं, और ये और भी फ़ोटोज़ हैं जो मैंने फ्रेम कराई हैं। ये वेम्बली में ली थी, ये वो ट्रफलगर स्क्वायर है वहाँ की फ़ोटो है। फिर ये मैं चेल्सी के ड्रेसिंग रूम में मैंने विजिट किया था, तो एनगोलो कॉन्टे जहाँ बैठते थे वहाँ की ये फ़ोटो है। वेम्बली में एफए कप के साथ ये मैंने खिंचाई थी, वेम्बली की ही फ़ोटो है ये वाली भी। तो अच्छी मतलब याद यादगार चीज़ें हैं ये। और ये तो ऑब्वियसली जो डॉर्टमंड और चेल्सी वाला मैच था उसके पहले की ली हुई है मेरे शेड एंड पे हम कुछ प्रिपरेशन कर रहे थे और मैच की टीफो वगैरह लगा रहे थे, तो तब की फ़ोटो है। तो ये मैं सोचा है मैंने कि उसको मैं चेंज करता रहूँगा। अभी तो फ़र्स्ट बैच ऑफ़ फ़ोटोज़ ही चल रहा है। बट हाँ आ, बाकी फ़ोटोज़ तो आपको पता ही है। This is Anfield ये दोनों एनफील्ड है। ये again Stamford Bridge after that Dortmund game this is Old Trafford Stamford Bridge Stamford Bridge Stamford Bridge Stamford Bridge अगर मैं बात करूँ तो ये स्टैमफोर्ड ब्रिज का स्ट्रीट साइन है जो मैंने वहीं से ही खरीदा था। तो मैच के बाद तो काफ़ी स्पेशल है मेरे लिए। दिस इज़ द रिवॉर्ड जो मुझे आप लोगों की वजह से मिला तो thank you to each and every one of you ये सिल्वर प्ले बटन इसको भी हम यहाँ पे बहुत मतलब सावधानी से और प्यार से सजा के रखते हैं। आ, ये मेरा फ्रेंड मेरे लिए लेके आया था। चेल्सी की शेप में एक बॉटल है ऑफ़ परफ्यूम I guess तो इसको मैं यूज़ नहीं करता ये सिर्फ़ शो के लिए है। ये करण भाई ने मुझे दिए थे deck of Chelsea playing cards जो स्टैमफोर्ड ब्रिज से लाए थे। तो जब पहली बार मैं उनसे इन पर्सन मिला था तो उन्होंने दिए थे। ये एक जो स्टेडियम टूर पे गाइड कार्ड मिलता है आपको वो है ये तो ये मैंने अभी तक संभाल के रखा हुआ है स्टैमफोर्ड ब्रिज जब गया था। बाकी तो जो पहली हमारी सजावट थी उसी की चीज़ें हैं मोस्टली और बाकी मर्चेंडाइज अंदर रखी है। ये सब भी अपना जो पहले सेटअप था ये टॉवल वगैरह ये ये सब ये अपन ने पहले भी लगा रखा था। ये एक लास्ट चीज़ है <laughs> ये, ये एक व्हाइट बोर्ड है जिस पे मैंने अभी फ़िलहाल ये ग्रीन स्क्रीन तो मैं क्या बोलूँ ग्रीन चादर लगा रखी है तो मैं ऐसे इसको लेता हूँ और फिर एक जो इसका सिरा है अभी फ़िलहाल मैंने स्टैंड नहीं ले रखा है इसका तो ऐसे लेता हूँ मैं इसको इसको मैं इधर रखता हूँ जहाँ पर मैं बैठता हूँ उसके पीछे और जो ये जो इसका जो सिरा है ये वाला मैं उस इस अलमारी खोल के और उसमें फंसा देता हूँ। <laughs> तो फिर ये क्या ग्रीन स्क्रीन की तरह ऐड करता है, ऐसे फैल जाती है। तो फिर अगर आपने देखा हो, मैं दूसरे चैनल पे जो गेमिंग वगैरह करता हूँ तो इसी का इस्तेमाल करता हूँ। तो ये अपन ने पूरा अपग्रेड कर दिया है अभी। तो कैसा लगा यार? Please do let me know और बस मैं आप लोगों से ये बात बोलूँगा कि ये सेटअप देख के इंटिमिडेट मत हो जाना। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि अगर आपको चैनल चलाना है या आपको कंटेंट बनाना है तो इसी तरीके के सेटअप की ज़रूरत होगी। इसके बिना आप कर ही नहीं सकते कंटेंट या मतलब आपको बहुत कुछ हाईटेक हार्डवेयर की या बहुत एक अच्छा Camera, बहुत एक अच्छा Mic, बीस पच्चीस हज़ार का Mic होना चाहिए, सत्तर हज़ार का Camera होना चाहिए, नहीं ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं है। आपको सिर्फ़ जुनून और जज्बा चाहिए और एक ठीक ठाक सा फ़ोन चाहिए जिसमें आपकी शक्ल समझ आए और आवाज़ आपकी क्लियर रहे। तो अगर आप मतलब I think अगर आज की तारीख में आप तेरह चौदह हज़ार रुपए का भी फ़ोन लेते हैं तो उसमें इनफ मतलब आपको फीचर्स मिल जाते हैं कि आप एक डिसेंट वीडियो तो शूट कर ही सके। तो अगर आप स्टार्ट कर रहे हैं यूट्यूब तो एक नॉर्मल फ़ोन से भी आप स्टार्ट कर सकते हैं, इतना ज़्यादा लोड लेने की ज़रूरत नहीं है। तो ये तो यार एक मेरा भी शौक था और एक रहता है ना सबको देख के कि यार अपना भी कुछ ऐसा सेटअप हो, तो धीरे धीरे मैंने भी स्टेप बाय स्टेप जो है अपग्रेड करी चीज़ है। ये Mic तो मैंने बहुत रिसेंटली लिया, अभी शायद महीना भर भी नहीं हुआ उसको, अगर आप देखेंगे तो अभी पिछले कुछ वीडियोस में मैंने इस्तेमाल करना स्टार्ट किया इसको। तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपको यही यही Equipment चाहिए तो ही आप कर सकते हैं। ऑल you need is जुनून, जज्बा, जोश, पैशन और कंसिस्टेंसी। की वर्ड इज़ कंसिस्टेंसी. अगर आप कंसिस्टेंट रहेंगे तो डेफिनेटली मतलब you can achieve anything. And तो जैसे एक फेमस सेइंग है,
If you are persistent you will reach it and if you are consistent you will keep it.
ये भी कोट आता है, if you and me agree on everything then one of us is unnecessary in a bench.
कभी कभी जीतने के लिए हारना पड़ता है हार के जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं। डर के आगे जीत है जो जीता वही सिकंदर इसकी माँ का भोसड़ा।
कंसिस्टेंसी और परसिस्टेंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है लाइफ में। Equipment से ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है या बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़ता अगर आप स्टार्ट कर रहे हैं तो। तो अगर आप यूट्यूब की जर्नी या किसी भी तरीके का कंटेंट क्रिएशन स्टार्ट कर रहे हैं तो I wish you all the best. बहुत बहुत आपको शुभकामनाएं मेरी तरफ से। और जितना भी मेरा Equipment है मैं उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो अगर आपको कुछ मदद मिलती है इससे तो बहुत अच्छा। एंड चलिए फिर मिलते हैं आपसे, जब तक ध्यान रखिए अपना, टेक केयर एंड पीस।